Hi everyone, welcome back to the channel. तो दोस्तों, क्या आप भी अभी तक Grey hair से परेशान हैं? तो आज की ये ब्रांड न्यू हेयर रेमेडी ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिए, इसको बनाने का तरीका बिल्कुल डिफरेंट है, असर इतना बढ़िया आएगा, इतना अच्छा डार्क ब्लैक कलर आपको मिलेगा कि आप भी कहेंगे पहले क्यों नहीं बताई ये रेमेडी। इसे बनाने का तरीका ध्यान से देखिएगा, क्या-क्या चीज़ें मैं ऐड कर रही हूँ, किस स्टेप पे क्या चीज़ ऐड कर रही हूँ, and get the maximum results for yourself. चलिए बिना देर किए स्टार्ट करते हैं। इस Homemade hair pack को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए मेहंदी यानी कि हिना। बेसिक हिना जो भी आप अपने घर में यूज़ करते हैं ना, वो ले लीजिए, कोई स्पेसिफिक ब्रांड का नहीं लेना है। बट मेक श्योर करिए कि आपका ना ये बिना किसी केमिकल का हो, प्योर हिना हो, प्योर मेहंदी हो, उसे ही हमें यूज़ करना है। जो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ वो मैं आपको दिखा दूँगी, आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं, अपनी चॉइस का कोई भी यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छी क्वान्टिटी में आपको हिना ले लेना है और इसमें कोई केमिकल नहीं होना चाहिए दोस्तों, पहले भी आपको मैंने बताया है। हिना, हिना लेने के बाद आपको क्या करना है, इसमें डालना है ये सीड्स, आंवले के बीज। आंवला को सुखाकर जो ये बीज तैयार होता है ना, ये आपको इसमें ऐड करना है। I know आप कहेंगे कि ये काफ़ी मेसी हो जाएगा, बाद में कैसे निकालेंगे, बट निकालना बहुत ही ज़्यादा आसान है दोस्तों। साथ में मैंने ना कॉफ़ी पाउडर मिला दिया है और उसके साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी दही का पानी, यानी जो, अ, सार सा पानी होता है ना, जो भी हम दही घर में जमाते हैं, उसका हमें, अ, लिक्विड दही लेनी है, बिल्कुल थिक दही नहीं लेनी है। जो लिक्विड फॉर्म में रहेगी ना, जो ज़्यादा खट्टी होती है, वो दही आपको इसमें लेनी है और उससे हमें ये पैक बन के बना के तैयार करना है। हमें इसमें पानी का ऐड नहीं करना है, दही का ऐड करना है, ठीक है। और साथ में हम डालेंगे इसमें क्लोव ऑयल यानी कि लौंग का तेल, कुछ बूंदें। मैं फटाफट से बता रही हूँ दोस्तों ताकि आप सबका टाइम वेस्ट नहीं हो, आप भी फटाफट से बनाकर लगा लें, इसलिए जल्दी जल्दी से रेमेडी बताई है। अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं कि क्या चीज़ कब ऐड किया है, या फिर वीडियो को दोबारा से देख सकते हैं। मेहंदी डाला है, आंवला के बीज डाले हैं, दही डाला है, क्लोव ऑयल डाला है, कॉफ़ी डाला है, ठीक है। अब इसे हम मिक्स करके छोड़ देंगे रात भर के लिए, रात भर के लिए सोख होने देंगे। और बहुत ज़रूरी है कि हम इसे कांच के कंटेनर में ही बता-, बनाएं। ये मैं बताना आपको भूल गई थी, लोहे की कढ़ाई में नहीं बनाना है, कांच के ही किसी बोल में आपको मिक्स करना है। सुबह इसका कलर कुछ ऐसा हो जाएगा क्लोव ऑयल की वजह से, दही की वजह से। और उसके बाद हम इस तरह से अपना हेयर पैक लगाएंगे, जहाँ पे भी हमें Grey hair है, या आप चाहें तो पूरे बालों में लगा सकते हैं। मैं हर ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव डेज़ पे ना, अ, मेहंदी लगाती हूँ, तो जब, अ, कलर फेड होने लगता है तो इस तरह से गोल्डन हो जाते हैं बाल, आप देख सकते हैं ना। अगर मैं और दस दिन नहीं लगाऊंगी तो फिर Grey hair White hair नज़र आने लगेंगे। कई सारे लोग मुझसे कहते हैं कि आपके White hair नहीं है, Grey hair नहीं है। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, जितने भी आपको गोल्डन एंड ब्राउनिश नज़र आ रहे हैं ना, ये सारे मेरे Grey hair हैं। बस यही फ़र्क है कि अगर मैं दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन और छोड़ दूं तो ये ग्रे दिखने लगेंगे। अभी इनका कलर फेड आउट हुआ है तो इस तरह से गोल्डन एंड ब्राउनिश नज़र आ रहे हैं। हेयर पैक को आपको अच्छे से लगा लेना है। मैं हमेशा यही कहूँगी कि हिना हेयर पैक ना पूरे बालों में लगाइए, पूरे स्कैल्प में लगाइए अच्छे से, ताकि सारे बाल आपके एक जैसे लगे। कहीं पे लगाओगे कहीं पे छोड़ दोगे तो, मज़ा नहीं आता देखने में और हिना से ना बालों की बहुत अच्छी कंडीशनिंग भी हो जाती है। तो ये बेसिक सा हेयर पैक जो काफ़ी अच्छे रिजल्ट देता है, बनाने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है, ये मैंने सोचा आपके साथ शेयर करती हूँ। आंवला के बीज आप चाहें ना, जब आप सुबह उठते हैं, जब सुबह आपने देखा इस पैक को, तो स्पून की हेल्प से आंवले के सीड्स निकाल दीजिए। सीड डालने का इसमें एक तरीका बस यही एक रीज़न था कि बहुत अच्छा कलर आता है बालों में एंड दही के साथ सबके साथ मिक्स होके ना सीड बहुत अच्छा कलर रिलीज़ करता है। चाहें तो आप आंवला पाउडर भी डाल सकते हैं, बट मैंने देखा है कि सीड डालने से काफ़ी अच्छा कलर बालों में भी आता है। तो आप भी इसे ट्राई कर सकते हैं। लगाने के टाइम पे आप हाथों से या फिर किसी स्पून से सीड्स को डिस्कार्ड कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। इसके बाद हेयर पैक को अच्छे से लगा लीजिए और मैं आपको सजेस्ट करूँगी कम से कम एक से दो घंटे इस हेयर पैक को लगे रहने दीजिएगा। जितनी जल्दी आप निकालेंगे ना उतनी जल्दी आपको ये कलर निकल जाएगा। तो अगर आप चाहते हैं कि फाइव सिक्स Shampoo तक, फाइव सिक्स वॉशेस तक आपका हेयर कलर इंटैक्ट रहे बालों में, तो आप एक से दो घंटे इस पैक को लगे रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। संडे के दिन, छुट्टी के दिन लगाइए, है ना। चाहें तो आप फिफ्टीन मिनट्स बाद हटा सकते हैं, बट लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट के लिए लगे रहने दीजिए। उसके बाद आपको नॉर्मल पानी से वॉश करना है, Shampoo नहीं करना है, ऑयलिंग नहीं करना है। ऑयलिंग आपको आठ से दस घंटों बाद करना है ताकि अच्छे से मेहंदी का कलर बालों में आ जाए, आंवले का कलर आ जाए। उसके बाद आपको रात को ऑयलिंग करनी है। जैसे आपने सुबह ही ना लगाया, रात को आपको प्लेन वाटर से वॉश किया, रात को ऑयलिंग करनी है और उसके भी नेक्स्ट डे आपको वॉश करना है, Shampoo करना है। हिना के बाद कभी भी तुरंत ना Shampoo नहीं करिएगा। दो घंटों के लिए मैंने बालों में लगे रहने दिया है ऐसे और उसके बाद मैं प्लेन वाटर से वॉश करूंगी। कभी भी गर्म पानी से, गुनगुने पानी से हेयर को वॉश मत करिए, बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाएंगे। जितने लोग कहते हैं कि मेहंदी से बाल ड्राई हो जाते हैं ना, ठंडे पानी से बालों को वॉश किया करिए। एंड आप देखेंगे सिर्फ और सिर्फ पानी से वॉश करने के बाद बालों में इतना अच्छा कलर आया है। मैंने कोम भी नहीं किया है, सीधे बालों को मैंने टॉवल ड्राई किया है एंड इसके बाद आपके साथ रिजल्ट शेयर कर रही हूँ। ये देखिए, कोम भी नहीं किया है, उलझे उलझे से बाहर नज़र आ रहे हैं। बट यहाँ पे हमें Shampoo नहीं करना है, ऐसे ही बालों को छोड़ दीजिए चौबीस घंटों के लिए और रात को ऑयलिंग करके नेक्स्ट डे आप Shampoo करिए। कोशिश अगर आपसे हो सके तो आप नेक्स्ट डे भी ऑयलिंग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बट इमीडिएटली आपको Shampoo नहीं करना है। ये है रॉ एंड रियल कलर जो मैं आपको दिखा रही हूँ अभी। ज़रूर से ज़रूर इस रेमेडी को ट्राई करिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है ना, give this video a big thumbs up guys. नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब करके जाइएगा, ट्राई करिए, अपना रिजल्ट मेरे साथ शेयर करिए। इंस्टाग्राम पे आप मुझे फ़ोटोज़ भी भेज सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है it's me Manisha Pranay. Real and raw clip आपको मैं दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं, है ना। ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिए और ये तरीका यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। आंवला सीड्स को दही में और मेहंदी में भिगो दीजिएगा रात भर और फिर देखिएगा कमाल अपने बालों पे। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट और बहुत बढ़िया सी वीडियो के साथ। I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई है। कमेंट करिएगा कैसी लगी वीडियो और आपने ट्राई किया कि नहीं। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then take care and bye bye.